अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई पूरी हो चुकी है। सुनवाई के अंतिम दिन सिब्बल ने तीखी बहस करी, जिसके बाद हर कोई हैरान रह गया। आपको बता दें कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी पर पीठ ने अपना फैसला तैयार कर लिया है। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी पर केंद्र सरकार द्वारा अल्पसंख्यक दर्जे पर सुनवाई पूरी हो चुकी है। आपको बता दें कि यूनिवर्सिटी पर कुल आठ दिनों तक सुनवाई चली। इस केस की अगुवाई सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ ने की। कि सुनवाई के आखिरी दिन कपिल सिब्बल ने तीखी बहस करी। एएमयू की तरफ से कपिल सिब्बल ने सुनवाई की है। इसके, इसके बाद हर कोई जानना चाहता है कि इस पर कोर्ट ने क्या फैसला सुनाया। क्या मुस्लिम यूनिवर्सिटी के अल्पसंख्यक दर्जे को खत्म कर दिया गया या केंद्र सरकार के सुप्रीम कोर्ट में इस फैसले को हार मिली है। बता दें कि सुनवाई का आखिरी दिन पूरी तरीके से एएमयू के वकील कपिल सिब्बल का रहा। कपिल सिब्बल ने तरीके से इस मामले की बहस की है, उससे हर कोई हैरान रह गया। आपको बता दें कि इस बहस के पूरी होने के बाद सुप्रीम कोर्ट की संवैधानिक पीठ ने एएमयू का फैसला सुरक्षित रख लिया है। हालांकि ये अभी भी बताया नहीं गया है कि फैसला किस तारीख को सुनाया जाएगा। कपिल सिब्बल ने सुनवाई के आठवें दिन जोरदार बहस करी। इसमें उन्होंने कहा कि ये दुर्भाग्य की बात है कि एएमयू जैसे एक अल्पसंख्यक दर्जा प्राप्त संस्थान है, फिर भी उस पर डिबेट करनी पड़ रही है। इतिहास के बुरे दिनों में याद किया जाएगा। सॉलिसिटर ने कहा कि ये बात यहीं पर खत्म नहीं होती। जिसके बाद सर सैयद अहमद खान पर भी सवाल उठाए गए। उन्हें अंग्रेजों का वफादार तक कहा गया। जिसके बाद उन्होंने कहा कि अगर किसी ने भारत के फ्रीडम के लिए फाइट नहीं किया तो इसका मतलब ये नहीं कि वे देश से वफादारी नहीं कर रहा है। इसके बाद उन्होंने कहा कि इलाहाबाद विश्वविद्यालय और आईएएस के बारे में आप क्या कहेंगे। कपिल सिब्बल ने कहा कि एएमयू में वेस्टर्न एजुकेशन मिलना चाहिए। उसके लिए अंग्रेजी सरकार ने एएमयू को 20 लाख रुपए का गवर्नेंस भी दिया था।